तेजस्वी जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, थोड़ा भी आपको यह गर्व होता कि हम भगवान कृष्ण के वंश में जन्म लिए हैं तो नीतीश का हाथ थाम कर बोलते, रुक जाओ नीतीश, द्रौपदी का चीरहरण नहीं होने देगा। लेकिन आपने क्या किया? उस दुशासन का साथ दिया। उस दुशासन का साथ देकर जहां कोई जदवंशी खड़ा होता है रक्षा वहां होती है। लेकिन पड़े पंद्रह वर्षों में लालू जी, मैं आपसे कहना चाहता हूं, जदवंशियों को आपने भय का प्रतीक बनाने का कोशिश किया है। लालू जी, जब आप जेल जाने लगे तो राबड़ी जी को ही क्यों मुख्यमंत्री बनाए? क्यों नहीं किसी ग्वाला ग्वालिन को ही बेटी को बना देते, जगता बाबू को भी बना देते, किसी को भी, रामचंद्र पूर्वे जी को बना देते? क्यों नहीं अपने गुरु रंजन यादव जी को सीएम बनाए? क्यों नहीं महावीर यादव और गजेंद्र हिमांशु जी को बनाए? क्यों नहीं सोनाधारी बाबू को बनाए? क्यों नहीं गणेश बाबू को बनाए? क्यों नहीं देवेंद्र यादव को बनाए? पूरे देश में उठाकर देखिए तो सबसे ज्यादा सांसद और विधायक यदुकुल का सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी का झंडा लेकर आज नरेंद्र मोदी जी की प्रेरणा में काम कर रहा है। जवाब आपको देना पड़ेगा। हम महाभारत की लड़ाई को भी हम स्वीकार करने वाले हैं। नीतीश जी, तेजस्वी जी सुन लीजिए, चीरहरण हुआ है द्रौपदी का। आज यस बिहार में भय का वातावरण है, अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, गरीब सताए जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी को महाभारत भी स्वीकार करना पड़ेगा तो महाभारत करेंगे, लेकिन इस दुशासन और रावण और कंस की प्रवृत्ति रखने वाले इस सत्ता के नेताओं को 2024 में भी पराजित करेंगे और 25 में भी पराजित करेंगे। कुएं के अंधेरे में किसको रखना चाहते हैं? यादवों को, मुसलमानों को। यादव भाई, विराट स्वरूप देखना है तो भारतीय जनता पार्टी के मुख में झांक कर देखो, कोई तुम्हारा जदवंशी भारतीय जनता पार्टी का नेता गुजरात में भी मिलेगा, सांसद, विधायक, मंत्री तो राजस्थान में मिलेगा, हरियाणा में मिलेगा, महाराष्ट्र में मिलेगा, बिहार में मिलेगा, झारखंड में मिलेगा, पश्चिम बंगाल में मिलेगा, उत्तर प्रदेश प्रदेश में मिलेगा, जहां भी जाइए आपको मिल जाएगा। बोले भारत माता की, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, भगवान कृष्ण की जय, जय सिया राम।
मैं भगवान कृष्ण के वंश जदवंश में पैदा लेने वाला nityanand rai, भगवान श्री राम का भक्त, हमारे आराध्य शिव देवों के देव महादेव नरेंद्र मोदी का सिपाही और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता, हृदय से आप सबों को नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं। गोवर्धन पूजा की शुभकामना देता हूं। भगवान कृष्ण से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी का कल्याण करें। आज गोवर्धन पूजा है। भाइयों, किसी कवि ने लिखा है, लोगों की रक्षा करने, लोगों की रक्षा करने एक उंगली पर पहाड़ उठाया, उन्हीं कन्हैया को याद दिलाने गोवर्धन पूजा का पावन दिन आया। भगवान कृष्ण सबका कल्याण करें। माननीय प्रधानमंत्री जी के विकास की गंगा, विकास की गंगा भगीरथ प्रयास से आज भारत के कोने कोने गांव-गांव में पहुंच रहा है। बिहार के भी गांव-गांव कोने कोने में पहुंच रहा है, सभी समाज के पास पहुंच रहा है, सम्मान और न्याय के साथ पहुंच रहा है। उसका प्रभाव पूरे देश के साथ साथ बिहार में भी पड़ रहा है। और आज जदवंशी भी भगवान कृष्ण के वंशज माननीय प्रधानमंत्री जी के इस आकर्षण और प्रभाव से प्रभावित होकर आज भारतीय जनता पार्टी की ओर आकर्षित हो रहे हैं। भाइयों बहनों, भारतीय जनता पार्टी से पहले जनसंघ पार्टी थी, यादव जनसंघ काल से जुड़े हुए। मैं मानता हूं कि कुछ कालखंड ऐसा रहा है और वह दौर अभी समाप्त नहीं हुआ है, लेकिन उस जगह को छोड़ने का मन आपने बनाया है। जातिवाद की व्यवस्था ने एक ऐसी पहाड़ खड़ी कर दी है जिसको तोड़ने की आवश्यकता है, जातीय बंधन से मुक्त होने की आवश्यकता है। जनसंघ में जदुवंशी थे, भाजपा में आप आइए, आप आइए। भगवान कृष्ण का सपना पूरा अगर इस कलयुग में कोई कर सकता है तो नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी ही कर सकती है। आज क्या हो रहा है? आज भरी सभा में द्रौपदी का चीरहरण हुआ बिहार विधानसभा में, द्रौपदी के लिए, हमारी माँ बहन के लिए नीतीश कुमार जी ने जो व्यवहार किया, जो शब्दों का उपयोग किया, जो काम किया, वह द्रौपदी के चीर हरण जैसा है। तेजस्वी जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, थोड़ा भी आपको यह गर्व होता कि हम भगवान कृष्ण के वंश में जन्म लिए हैं तो नीतीश का हाथ थाम कर बोलते, रुक जाओ नीतीश, द्रौपदी का चीरहरण नहीं होने देगा। लेकिन आपने क्या किया? उस दुशासन का साथ दिया। उस दुशासन का साथ देकर आपने बड़ा पाप किया है, बड़ा पाप किया है। बिहार और देश का जदवंशी, दुनिया का जदवंशी आपको माफ नहीं कर सकता। चलिए, इस इस दुशासन की प्रवृत्ति रखने वाले इस सरकार को समाप्त करना है 2025 में, और उसके पहले 2024 में 40 की 40 सीट जीत कर नरेंद्र मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाना है। गौवंशी हम कहे जाते हैं। मैं गंधारी संवाद और कृष्ण के संवाद का मैं चर्चा थोड़ा करना चाहूंगा। महाभारत की लड़ाई तय हो गई थी। कृष्ण को गंधारी बुलाकर बोली, सुनो कृष्ण, दुर्योधन का साथ दो। भगवान कृष्ण मुस्कुराते हुए बोले, क्यों दो? गंधारी बोले, मैं बोल रही हूं। भगवान कृष्ण बोले कि मैं साथ नहीं दे सकता, नहीं दे सकता। दुर्योधन के साथ अधर्म है, दुर्योधन के साथ अन्याय और पाप है। मैं जदवंशी कभी अधर्म, अन्याय और पाप का साथ नहीं दे सकता। गंधारी बोले, तुम्हारे जदवंशियों के नाश का श्राप दूंगी। भगवान कृष्ण बोले, मुझे जदवंशियों का नाश स्वीकार है, लेकिन अधर्म, पाप और अन्याय का साथ स्वीकार नहीं है। सोचना पड़ेगा, कलयुग है यह। इसलिए आज हमारा क्या कर्तव्य बनता है, हमको सोचना चाहिए। मैं तो कहता हूं कि मैं भारत माता की जय बोलने वाला नित्यानंद अगले जन्म में भी भारत में ही जन्म लूंगा। हमारे आराध्य शंकर हैं, कृष्ण है, राम है, मैं राम का भक्त हूं, दुर्गा का उपासक हूं। मैं अगला जन्म में भी हिंदू में ही जन्म लूंगा, हिंदू में ही जन्म लूंगा। और मैं गौ माता की रक्षा का व्रत लिया हूं और जीवन उसमें समर्पित किया हूं बचपन से लेकर अभी तक। इसलिए अगला जन्म भी मैं जदवंश में ही जन्म लूंगा और किसी ग्वाला और ग्वालिन के घर आंगन में ही जन्म लूंगा। नीतीश जी, आप सोचिए, कसाई खाना खोलवाइए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बिहार में बनेगी, उसका पहला निर्णय होगा गौ हत्या पर प्रतिबंध लगेगा।
हम तो प्रेम के पुजारी हैं। कहा गया है शेष महेश गणेश दिनेश, शेष गणेश महेश दिनेश, सुरही सुरेश ही जाहि निरंतर गावे, जाहि अनादि अनंत अखंड अभेद सुवेद बतावे, नारद के सुख व्यास रटे, पही पचिहारी तौ पुनि पार न पावे, ताही अहिर की छोहरिया छछिया भरी छाछ पर नाच नचावे। अरे हम तो कृष्ण के वंशज प्रेम के पुजारी हैं। जहां कोई जदवंशी खड़ा होता है रक्षा वहां होती है। लेकिन पड़े पंद्रह वर्षों में लालू जी मैं आपसे कहना चाहता हूं, जदवंशियों को आपने भय का प्रतीक बनाने का कोशिश किया है, लेकिन आज इस गोवर्धन पूजा पर हम लोगों को यह आश्वासन देना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी के प्रेरणा और नेतृत्व में हम सब भी सभी समाज के साथ मिलकर आज इस भारत के निर्माण के लिए, भारत की शांति और सुरक्षा के लिए हम सब आगे आएंगे। भाइयों, लालू जी से मैं एक सवाल और करना चाहता हूं। लालू जी, जब आप जेल जाने लगे तो राबड़ी जी को ही क्यों मुख्यमंत्री बनाए? क्यों नहीं किसी ग्वाला ग्वालिन को ही बेटी को बना देते, जगता बाबू को भी बना देते, किसी को भी रामचंद्र पूर्वे जी को बना देते, किसी और को बना देते। और नहीं यादव कुल से ही बनाना था तो आपने क्यों नहीं हुकुमदेव नारायण यादव जी को बनाया उस समय, जिस समय पहले की बात मैं कर रहा हूं। क्यों नहीं अपने गुरु रंजन यादव जी को सीएम बनाए? क्यों नहीं महावीर यादव और गजेंद्र हिमांशु जी को बनाए? क्यों नहीं सोनाधारी बाबू को बनाए? क्यों नहीं गणेश बाबू को बनाए? क्यों नहीं देवेंद्र यादव को बनाए? राबड़ी जी से आपके ही दल में जदुकुल का कोई न कोई बेटा बेटी दर्जनों से ज्यादा योग्य थे, आपकी धर्मपत्नी जी से क्यों नहीं बनाए? बनाना चाहिए था, लेकिन आप नहीं बनाए। कुएं के अंधेरे में किसको रखना चाहते हैं? यादवों को, मुसलमानों को। यादव भाई, विराट स्वरूप देखना है तो भारतीय जनता पार्टी के मुख में झांक कर देखो, कोई तुम्हारा जदवंशी भारतीय जनता पार्टी का नेता गुजरात में भी मिलेगा, सांसद, विधायक, मंत्री तो राजस्थान में मिलेगा, हरियाणा में मिलेगा, महाराष्ट्र में मिलेगा, बिहार में मिलेगा, झारखंड में मिलेगा, पश्चिम बंगाल में मिलेगा, उत्तर प्रदेश, प्रदेश में मिलेगा, जहां भी जाइए आपको मिल जाएगा। लेकिन आपको अंधेरे के कुआं में रखने का काम किए।
सोचिए भगवान कृष्ण जब मुख खोले थे तो क्या जसोदा मैया देखी थी? माखन चुरा कर खा गए कन्हैया। मैया बोली, कन्हैया तुम माखन खा लिए, चुरा लिए। कन्हैया बोले, मैं नहीं माखन खाया मां, न मैं चुराया, तुम ही चुराए। कन्हैया बार बार जिद करने लगी। मैया कन्हैया कहते गए, मैं नहीं माखन खाया। अंत में जसोदा मैया बोली, कन्हैया तुम माखन नहीं खाए तो अपना मुख खोल कर दिखा दो। कन्हैया को लगा कि अब तो मैं फंस गया, मैया के सामने झूठ बोलूं तो क्या बोलूं। उन्होंने ब्रह्मांड जब खोल, अपना मुंह जब खोलने के लिए मैया बोली कि अपना मुख खोलो, भगवान कृष्ण कन्हैया जब मुख खोले तो उनके मुख में सारा ब्रह्मांड मैया जसोदा को दिखाई पड़ा। आप भारतीय जनता पार्टी के चेहरे में झांकिए, उसके मुख में झांकिए, आपको अपना विराट रूप दिखाई पड़ेगा। मैं और पूछना चाहता हूं लालू जी और तेजस्वी जी से, यादव जाति के 1.4% ही सरकारी नौकरी में है, जो सबसे कम औसत है, सबसे कम औसत है। जितनी नौकरियां हैं और जितना नौकरी करने वाले लोग हैं, उसमें यादवों की हिस्सेदारी वन दशमलव चार, वन पॉइंट फोर फीसदी ही है। इसका जिम्मेवारी 15 वर्षों तक आप सत्ता में रहे हैं, यह जिम्मेवारी आपकी है कि नहीं? यादव जाति में अशिक्षित लोगों की तादाद सबसे ज्यादा है। क्यों है? आपको सवाल और जवाब, इस सवाल का जवाब हिम्मत है तो दीजिए। चरवाहा विद्यालय से आप यादवों को या गरीबों को या वंचितों को या दलितों को किसी को भी आप शिक्षा नहीं दे सकते। क्यों अशिक्षित रखा गया और सिर्फ एक ही परिवार की चिंता क्यों की गई? लालू जी ने, आपने तो सिर्फ अपने परिवार की चिंता की। भारतीय जनता पार्टी ने और नरेंद्र मोदी जी ने तो सबके चिं-, सबकी चिंता की है। केंद्र में आज, केंद्र में आज चार-चार मंत्री हैं, बिहार में हम तीन-तीन अध्यक्ष हुए हैं। माननीय जगदम्बी, स्वर्गीय पूजनीय जगदम्बी यादव, माननीय नंदकिशोर यादव और nityanand rai, तीन-तीन सांसद हैं हम। पूरे देश में उठाकर देखिए तो सबसे ज्यादा सांसद और विधायक यदुकुल का सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी का झंडा लेकर आज नरेंद्र मोदी जी की प्रेरणा में काम कर रहा है। जवाब आपको देना पड़ेगा। हम महाभारत की लड़ाई को भी हम स्वीकार करने वाले हैं। नीतीश जी, तेजस्वी जी सुन लीजिए, चीरहरण हुआ है द्रौपदी का। आज यस बिहार में भय का वातावरण है, अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, गरीब सताए जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी को महाभारत भी स्वीकार करना पड़ेगा तो महाभारत करेंगे, लेकिन इस दुशासन और रावण और कंस की प्रवृत्ति रखने वाले इस सत्ता के नेताओं को 2024 में भी पराजित करेंगे और 25 में भी पराजित करेंगे। चलिए भाइयों, आज आपने भारतीय जनता पार्टी को एक विश्वास दिया है और नींद हराम कर दी है वैसे लोगों की जो एक परिवार की पार्टी है, नींद हराम कर दी है वैसे लोगों को जो ठग ठग कर ठग ठग कर सत्ता में पलट पलट कर रहने का काम किया है।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।